नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel competition community में। मेरा नाम नितिन है और थंबनेल देखकर आप ये समझ ही गए हैं कि आज हम Reasoning Brahmastra के अगले पड़ाव की तरफ, यानी कि जो टॉपिक आज हम कवर करने वाले हैं वो क्या होने वाला है, DIRECTION SENSE, यानी कि दिशा का ज्ञान। आप इसको दिशा का ज्ञान भी बोल सकते हैं, आप इसको दिशा आरेख भी कह सकते हैं, बात एक बराबर, ठीक है। ये वही टॉपिक है जहां पे आपको दाएं बाएं, उत्तर दक्षिण, पूरब पश्चिम, ये सारी बातें करनी पड़ती है। तो इस टॉपिक में आगे जाने से पहले पहले मैं बता देता हूं, ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों ऐसा कह रहा हूं, आपको एक उदाहरण के तौर पे बताऊं तो 2022 के CSAT में ही देखिए ये प्रश्न पूछा गया, जिसके आधार पर तीन क्वेश्चन, एक दो तीन क्वेश्चन लगातार पूछ लिए गए। तो आप समझ सकते हैं कि अगर ये टॉपिक हमें आता है तो हमारे लिए स्कोर करना बड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है। खास करके ऐसे पेपर में, CSAT वगैरह में, जहां पे ऑलरेडी बहुत सारे बच्चों को लगता है कि चीजें टफ है, टफ कुछ नहीं है। इसीलिए हमने ये पूरी सीरीज Reasoning Brahmastra वाली चालू करी है कि आपको समझे कि पेपर में आने वाली चीजें आसान है, कैसे हम उसको कर सकते हैं, ठीक है। पर अभ्यास आपको करना अवश्य ही रहेगा। दिशा आरेख टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं ये मान के चल रहा हूं कि ये सारी बेसिक चीजें हम सभी को बहुत अच्छे तरीके से पता है, ठीक है। ये आ गया आपका नॉर्थ, ये हो गया आपका साउथ, ये हो गया आपका ईस्ट, ये हो गया आपका वेस्ट, ठीक। हिंदी में हम उसको क्या बोलेंगे, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, यही कहेंगे, ठीक है। इसके बीच में अब जो दिशाएं होंगी उनको क्या कहेंगे, यानी कि नॉर्थ और ईस्ट के बीच में कुछ होगा तो हम इसको नॉर्थ ईस्ट कह देंगे या उत्तर पूरब कह देंगे, ठीक। अगर साउथ और वेस्ट के बीच में कुछ है तो हम उसको क्या कह देंगे, साउथ वेस्ट कह देंगे, या हम इसको क्या कह देंगे, दक्षिण पश्चिम, ठीक है। इस तरीके से अगर मैं आपसे ये पूछ लूं नॉर्थ और वेस्ट के बीच में कुछ है तो या तो आप उसको नॉर्थ वेस्ट कहेंगे या आप क्या कहेंगे, उत्तर पश्चिम। इस तरीके से आप यहाँ पे भी क्या कहेंगे, दक्षिण पूर्व, क्या कहेंगे, दक्षिण पूर्व, ठीक। माफ करिएगा मेरी हिंदी थोड़ी ऐसी ही है, भावनाओं को समझने के पीछे जाएंगे, ठीक है। हिंदी मेरी थोड़ी सी खराब है, आप इसको चेक करिएगा। ये अगर हमें समझने आता है तो दूसरा इंपॉर्टेंट यानी कि महत्वपूर्ण पड़ाव ये है जहां पे अमूमन बच्चे हार मान जाते हैं, वो ये होता है कि सर जब क्वेश्चन में इस तरीके की बात होती है कि सर राइट मुड़ना है यहाँ से या लेफ्ट मुड़ना है, तब हम कंफ्यूज हो जाते हैं। राइट मुड़ना यानी कि दायां मुड़ना, लेफ्ट मुड़ना यानी कि बायां मुड़ना, तब हम कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए बिल्कुल नहीं होंगे, आपको बस एक घड़ी को अब देखना है, ठीक है। घड़ी कैसी रहती है, घड़ी की ये सुई है मान लीजिए, है ना। घड़ी की सुई कैसी चलती है, ये अभी घड़ी की सुई है, घड़ी कैसे चलती है, ऐसे सीधे हाथ पे चलती है, दाईं तरफ चलती है। घड़ी की सुई कैसे चलती है, सीधे हाथ पे चलती है, दाईं तरफ चलती है। तो आपको पता है ये घड़ी की सुई इस तरीके से चल के पूरा अपना चक्कर लगाती है। किस तरफ जाती है, दाईं तरफ।
अगर घड़ी की सुई की चाल हम समझ गए तो हम कभी भी अटकेंगे नहीं। मानिए मेरी बात, कैसे बोल रहा हूँ, देखिए अब मैं अगर आपसे कहूँ आप इस तरीके से जा रहे हैं, ठीक है, ये आपकी शक्ल है, ये आपके दो हाथ हैं। अब मैं बोलूं आपको दाएं मुड़ना है तो आपको खुद को ऐसे देखना है कि आप घड़ी की तरह हैं, ठीक है। घड़ी की सुई कहाँ जाएगी, इस तरफ। तो ये वाला तरफ जहां आप मुड़ रहे हो ये आपका हो गया राइट साइड, यानी कि दायां तरफ, क्योंकि जिस तरफ घड़ी जाती है घड़ी दाईं तरफ जाती है, सीधे हाथ की तरफ जाती है, यानी कि दाईं तरफ जाती है, ठीक है। तो अगर एक हाथ आपका दायां हो गया, राइट हो गया, तो दूसरा हाथ कॉमन सेंस से लेफ्ट हो गया, यानी कि बायां हो गया, ठीक है। आप इस तरीके से जा रहे हो, मैं आपको बोल दूं अब आपको दाएं मुड़ना है, तो आपको मालूम है ये घड़ी है, घड़ी की सुई कैसी आएगी, नीचे ऐसी, तो ये वाला तरफ हो गया राइट और ये वाला तरफ क्या हो गया लेफ्ट, यानी कि ये हो गया आपका दायां और ये हो गया आपका बायां। एक और उदाहरण अगर मैं आपको बोलूं, अब मैं आपसे कह रहा हूं आप इस तरीके से आ रहे हो ना, ठीक है। अब मैं आपको बोल रहा हूं कि यार आपको यहां से दाएं मुड़ना है, आपको मालूम है ये घड़ी की सुई है, घड़ी की सुई कैसी जाएगी, ऐसे। मान लो ये साढ़े सात वगैरह बज रहा है, साढ़े सात से आठ नौ इस तरीके से ऊपर ही जाएगी, तो आपको मालूम है घड़ी की सुई इस तरीके से जाएगी। तो ये साइड कौन सा हो गया दायां, और ये साइड कौन सा हो गया बायां, यानी कि लेफ्ट। क्लियर? इस तरीके से आपको अब डाउट दिमाग से निकालना है, किस बेसिस पे, सिर्फ घड़ी का आंकलन करके आपको समझ में आ जाएगा आपकी चाल कैसे आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो आपसे अब ऐसा कुछ पूछ लिया जाए, बताओ मुझे अब बायां मुड़ना है, आपको पता है ये घड़ी की सुई इस तरीके से आएगी, तो ये वाला तो दायां हो गया यानी कि राइट हो गया, आपको बायां मुड़ना है यानी कि आप इस तरफ मुड़ रहे हो, यानी कि लेफ्ट बायां इस तरफ। क्लियर है ये वाली बात है? तो अगर ये सब छोटी छोटी चीजें हमें मालूम है तब हमारे लिए काम बहुत आसान है। दूसरी चीज, अगर मैं आपसे कहूं ये एक बिंदु ए है, ये एक बिंदु बी है और ये एक बिंदु सी है, ठीक है। ए से आप पहले बी आते हो, बी से आप पहले फिर सी जाते हो। अब मैं अगर पूछूं ए से सी की सबसे छोटी दूरी क्या है, सबसे छोटी दूरी हमेशा वह दूरी होती है जो दो बिंदुओं को सीधा जोड़े, ये वाली, ठीक है। तो आप हमेशा देखिएगा यहाँ पे एक पाइथागोरस थ्योरम लगेगा, यानी कि यहाँ पे आपका क्या बन रहा है, राइट एंगल ट्राइंगल बनेगा, है ना, क्योंकि ये नॉर्थ है, ये आपका ईस्ट है, इन दोनों दिशा के बीच में 90 डिग्री तो हमेशा बनेगा ही बनेगा। तो आप देखना इस तरीके से बात बनती है, जहां पे हमें क्या पता रहना चाहिए, समकोण त्रिभुज बोलते हैं इसे हम, है ना, समकोण त्रिभुज बोलते हैं 90 डिग्री वाला, यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो ए सी स्क्वायर है बराबर किसके होता है, A B square plus B C square. तो ये छोटी छोटी चीजें आप हमेशा ध्यान में रखेंगे। क्लियर है? जब भी आपको मिनिमम डिस्टेंस यानी कि कम से कम दूरी तय करनी है तो आपको सीधी रेखा एक जोड़नी है और उसी का ही आपको डिस्टेंस निकालना है। ये चीजें हमें पता रहनी चाहिए। एक आखिरी महत्वपूर्ण चीज आप समझिए, यहाँ पे एक बिंदु ए है, यहाँ पे एक बिंदु बी है और मैं बोलता हूँ यहाँ पे एक बिंदु सी, ठीक है।
चेक करिए। अब अगर मैं ये कहूं कि बिंदु बी के संदर्भ में ये बताइए कि ए कहां पे है, यानी कि मुझे बी पे खड़े होके देखना है कि ए कहां है। जब मैं बी पे खड़े होऊंगा तो मैं कैसे देखूंगा कि यार ए तो कहीं इस तरफ है, यानी कि कहाँ है, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, यानी कि उत्तर पूर्व के बीच में, ठीक है। अब मैं अगर आपसे कहता बी के संदर्भ में ये बताइए कि सी कहाँ है, तो मैं बी पे वहां पर खड़े होता और देखता कि सी कहाँ है, तो मैं देखता अरे सी तो क्या है, ईस्ट में है, बी के कहाँ पे है, ईस्ट में है, यानी कि पूर्व में। तो इस तरीके की बातों को भी आपको समझना है, क्लियर है। अब मैं बोलूं सी के संदर्भ में ए कहाँ है, तो मैं सी के संदर्भ में मतलब सी पे खड़ा हो जाऊंगा और देखूंगा सी से कि ए कहाँ है, तो मुझे दिखेगा ये तो यहाँ है, यानी कि नॉर्थ और वेस्ट, यानी कि उत्तर और पश्चिम के बीच में। बात क्लियर है ये वाली। इस तरीके से आपको हर एक बेसिक चीजें अगर कवर्ड है तो अब ये सारे प्रश्न बहुत ही आसान हो जाएंगे, ठीक है। तो पहला काम आपका यह है कि इसको पॉज करके एक बार सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, दो मिनट इसे ट्राई करेंगे, बन जाता है तो बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं बनता है इसको आगे फिर देखेंगे कि कैसे हम इसको अप्रोच कर सकते हैं। आइए देखते हैं। कार्तिक एक कार में बिंदु ए से चलना आरंभ करता है, वह दक्षिण में 30 किलोमीटर जाकर बिंदु बी से बाएं घूमता है, ठीक है। बाएं मतलब आपका लेफ्ट, दाएं मतलब आपका राइट, ठीक है। कार्तिक एक कार में बिंदु ए से चलना आरंभ करता है, ये मान लेता हूँ ये बिंदु ए, ठीक। यहां से वो चलना आरंभ करता है, वह दक्षिण में 30 किलोमीटर जाकर बिंदु बी, 30 किलोमीटर चला गया दक्षिण, है ना, दक्षिण यानी कि नीचे की तरफ, बिंदु बी पे पहुंचता है और यहां से क्या होता है, बाएं मुड़ जाता है। यहां से क्या होता है, बाएं मुड़ जाता है। अब आप सोचिए घड़ी की सुई है, ऐसे आप जाते तो दाएं तरफ हो जाता है, ये वाली दाईं हो जाती, बाईं आपकी कहाँ होगी, इस तरफ, बाएं मुड़ जाता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। कितना चलता है, 50 किलोमीटर, बढ़िया। अब आपसे पूछा जा रहा है ये बिंदु सी हो गया, ठीक है, वह फिर बाएं घूम जा, दाएं घूम जाता है। अब आप देखिए घड़ी की सुई कैसी हुई, ऐसी। अब आप ऐसे आ रहे थे तो दाएं मतलब ये वाली बात नीचे की तरफ, ठीक है। कितना चला जाता है, दाईं तरफ चला जाता है 60 किलोमीटर। थोड़ा छोटा छोटा बनाते हैं, पता चला नीचे अटक ना जाए हम, ठीक है, ये भी दिक्कत होती है कभी कभार, ठीक है। आइए 60 किलोमीटर जाकर बिंदु डी से, ये बिंदु डी आ गया, ठीक है, यहाँ से बाएं घूम जाता है। अब आप देखिए इस तरीके से आ रहे थे ना, तो ये आपकी शक्ल है, ये दोनों हाथ हैं, ये आपको मालूम है यहाँ से आपको कहाँ मुड़ना है, बाएं घूमना है, बाएं घूमना है। घड़ी की सुई इस तरह जाती, ये दायां हो गया, बायां कौन सा हो गया, ये वाला, और यहाँ से आप सीधा चलने लगे, ई तक जाते हो 50 किलोमीटर, ये आ गए आप ई पे 50 किलोमीटर, ठीक, बहुत बढ़िया। इसके बाद वह बिंदु ई से दाएं घूम जाता है। बिंदु ई से दाएं घूमना मतलब ये घड़ी की सुई हो, अब आप समझदार हो गए, ये नीचे आएगी यानी कि ये दाएं हो, कितना नीचे आ रहा है, कितना नीचे आ रहा है, घूमता है और 20 किलोमीटर जाकर बिंदु एफ, 20 किलोमीटर जा रहा है, ज्यादा नहीं जा रहा है, ठीक है, 20 यहाँ पे, 60 यहाँ पे नीचे आया था, ठीक, बिंदु एफ पर आ जाता है, ठीक है, बिंदु एफ पर आ गया।
अब F से वो दाएं घूम जाता है, F से वो दाएं घूम जाता है। अब आप सोचिए, ये आपकी घड़ी की सुई है, ये इस तरीके से जाएगी तो दाईं तरफ क्या होगा, यही तरफ, और कितना जाता है 150 किलोमीटर, बहुत ज्यादा नहीं चला गया, 50 तो इतना ही हो गया, 50 और इतना हो गया, कुल मिला के 100 हो गया, और 50 चला जाता है, ठीक है। तो ये आपका कुल मिला के कितना हो गया, 150 किलोमीटर चला जाता है। मान लो यहाँ कहीं आ जाता है, और ये बिंदु कहाँ है, जाकर बिंदु जी से, ये बिंदु जी है, आप इस तरीके से आ रहे थे, ठीक है, दाएं बोलेगा तो ऊपर, बाएं बोलेगा तो नीचे, दाएं घूम जाता है, दाएं बोल रहा है यानी घड़ी की चाल, ये ऐसे जाता है और एच तक जाता है जो कि 80 किलोमीटर है, 80 किलोमीटर ऊपर। आप देखिए खूबसूरती ऐसी है, इस बिंदु से अगर आप देखेंगे 60 और 20 आप नीचे आए थे, यानी कि इस बिंदु से कुल मिला के आप 80 नीचे थे, ठीक है, और इस सतह पे थे। अब यहां से आप 80 ऊपर जा रहे हो, यानी कि इस बिंदु की लाइन तक पहुंच जाओगे ना, यहां तक कहीं तक आप पहुंच जाओगे, ठीक है, यानी कि 80 नीचे 80 ऊपर, इस तरीके से गेम हो रही है, ठीक है। ये आप पहुंच गए 80, और ये कौन सा बिंदु है, ये बिंदु है एच। तो देखिए ये पूरी ड्राइंग आपकी बन गई, ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ई, ई से एफ, एफ से जी, जी से एच। बात क्लियर है, ठीक है। ये आपको पता है ये 50 है, ये भी 50 है, और ये कुल मिला के 150 है, तो ये भी 50 होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये हमारी ड्राइंग यानी कि मेन हमारा ढांचा यहाँ पे बन चुका है। आइए इसको चेक करते हैं। बिंदु H के संदर्भ में बिंदु D किस दिशा में है? H के संदर्भ में D, ये D, ठीक है, H के संदर्भ में यानी कि आपको H पे खड़े होकर देखना है कि D किस तरफ है। तो आप देखो H के संदर्भ में C तो इधर है इस तरफ, और D इसके नीचे है, यानी कि D कैसा हुआ, ऐसा कुछ, ठीक है। तो H के संदर्भ में अगर आप देखोगे तो ये साउथ है, ये क्या है, ईस्ट, यानी कि ये दक्षिण है और ये क्या है, पूर्व। तो दक्षिण पूर्व आपका उत्तर होना चाहिए, दक्षिण पूर्व आपका उत्तर होना चाहिए। बहुत बढ़िया, आसान है, बहुत आसान चीज है, मैं आपको कह रहा हूं ये फ्री के मार्क्स। आइए चेक करिए, बिंदु H और बिंदु F है, बिंदु H और बिंदु F के बीच में न्यूनतम दूरी क्या है? बिंदु H और बिंदु F, ठीक है, बिंदु H और बिंदु F। आप ध्यान से देखिए, बिंदु H यहाँ पे है, इसको मैं यहां बना देता हूँ, ठीक है, ये बिंदु H है मान लीजिए, और F यहाँ पे, ठीक है, ये H है मान लीजिए, ये F है आपका, ठीक है। क्या क्या दे रखा है आपको, यहाँ पे दे रखा है, ये तो G है, ठीक, और कितना है, 150 किलोमीटर, ठीक। अब आपको पता है ये चीज कितनी है, 80। अब H और F के बीच में न्यूनतम दूरी पूछ रहा है, आइए चेक करेंगे।
यानी कि ये एच, ये जी और ये एफ, ये डेढ़ सौ, ये आपका नब्बे होगा, क्योंकि जब भी आप मुड़ते हो नब्बे डिग्री पे मुड़ते हो, आपके चौक से आप मुड़ते हो तो नब्बे डिग्री का मुड़ा होता है, करेक्ट है। ये डेढ़ सौ, ये अस्सी, ठीक। अब आप इसको देखिए, सीधी साफ बात है, आपसे न्यूनतम दूरी पूछ रहा है, यानी कि ये डायरेक्ट डिस्टेंस आपसे पूछ रहा है, ठीक है। आपको पता है कि ये एक समकोण यानी कि आपका बन गया है राइट एंगल ट्रायंगल, यहाँ पे आप पाइथागोरस लगा सकते हैं। तो एच एफ जो दूरी है, तो एच एफ का वर्ग बराबर इन दोनों के वर्गों का योग, यानी कि H G square plus G F square. तो ये हो गया अस्सी स्क्वायर और ये हो गया डेढ़ सौ स्क्वायर। ये तो लंबी बात जा रही है, आपको ऐसा लग सकता है, पर नहीं, ध्यान से देखिए, अस्सी और डेढ़ सौ दोनों में ही दस तो है ही है, तो दस का स्क्वायर कॉमन ही ले लीजिए। अंदर क्या बात बन रही है, अंदर बात बन रही है आठ का स्क्वायर यानी कि चौसठ, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, ठीक। ये कितना होगा, दो सौ पच्चीस और चौसठ, दो सौ पच्चीस और चौसठ होता है to eight nine, two eight nine और बाहर एक टेन स्क्वायर है, ये बराबर हो गया किसके, ये बराबर हो गया आपके एच एफ स्क्वायर। बहुत ही समझदारी वाली बात है, यहाँ पे एच एफ की वैल्यू आएगी कितनी, एक सौ सत्तर। कितनी आएगी, एक सौ सत्तर। क्यों बोल रहा हूँ, जब आप एच एफ निकालेंगे तो इसका वर्गमूल करेंगे, स्क्वायर रूट करेंगे, तो आप जब इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो इस टेन स्क्वायर में से एक टेन तो बाहर आ जाएगा। टू एट्टी नाइन का वर्गमूल क्या होता है, टू एट्टी नाइन का वर्गमूल होता है सत्रह, तो दो सत्रह है तो एक सत्रह भी बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो एच एफ की आपकी दूरी कितनी आ रही है, एक सौ सत्तर। ये मैं बहुत एक एक स्टेप लिख रहा हूं कि कोई नया बच्चा भी देखे तो समझ जाए, बाकी आंसर तो आपका यहीं पे ही आ गया था देखते साथ। तो ऑप्शन नंबर सी 170 किलोमीटर बिल्कुल सटीक उत्तर है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आइए चेक करिए और भी, देखिए ये संदर्भ वाले ही क्वेश्चन पूछ के बहुत काम आसान कर देता है, बहुत ज्यादा कैलकुलेशन कराता नहीं। बिंदु जी के संदर्भ में बिंदु सी किस दिशा में है, बिंदु जी, देखिए बिंदु जी ये है, सी ऊपर की तरफ है, है ना, ये जी है और ये सी है। तो आपको पता है कि अगर ये जी है और यहाँ कहीं पे सी है, ठीक है, तो अब बिंदु जी पे आपको खड़ा होना है, तभी तो आप देखेंगे कि बिंदु जी के संदर्भ में सी कहाँ है। तो आपको बहुत समझदारी से ये बात दिख रही है कि नॉर्थ और ईस्ट यानी कि उत्तर पूर्व में ये है, उत्तर पूर्व में ये है। आइए चेक करेंगे, उत्तर पूर्व आपका देखिए पहला ही ऑप्शन सटीक ऑप्शन है। बात क्लियर है, आसान था, ठीक है। अच्छा लग रहा है ये वाली सीरीज आपको पसंद आ रही है तो बिल्कुल लाइक और कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। मैं आपको एक क्वेश्चन होमवर्क भी फिर देके जरूर जाऊंगा। आइए चेक करिए, ये भी सी सेट का ही प्रश्न है, माफ करिएगा लग रहा है यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। हाँ जी, जो अभी पहले हमने किया वो कौन सा था, 2022 का, ये मेरे ख्याल से 2020 का क्वेश्चन, ये मेरे ख्याल से 2020 का क्वेश्चन है, ठीक है। एक और प्रश्न है ऊपर, वो थोड़ा सा आसान है तो उसको मैं होमवर्क में दे दूंगा आपको। ये वाला प्रश्न थोड़ा लंबा जाएगा जहां पे कंफ्यूजन हमें हो सकती है, तो ये वाली चीज मैं आपके सामने यहीं पे करवा देता हूँ, ठीक है। आइए चेक करिए, A B C D E F G H I, यानी कि कुल मिला के आई तक आपको पता है नौ चीजें होती हैं, है ना। हमने इतना तो कोडिंग डिकोडिंग पढ़ा है, तो कुल मिला के कितने बिंदु हैं, नौ बिंदु हैं। इन नौ बिंदुओं को हमें बनाना है। अब देखिए कौन सी चीज कैसे बनेगी। पहले सी और बी की चर्चा की गई है, तो पहले आप सी और बी को बना लीजिए। सी जो है बी से दो किलोमीटर पूर्व में है, यानी कि बात वो सी की कर रहा है, पर किसके हिसाब से, बी के हिसाब से। तो पहला हमारा काम क्या होना चाहिए कि हम बी को बना लें, ठीक है। क्योंकि कभी भी आपका ये बना रहेगा तो आपको तकलीफ वैसे भी नहीं होगी, आप हिंदी में भी इसको लिख सकते हैं। अब देखिए बी से दो किलोमीटर पूर्व में है, पूर्व मतलब ईस्ट की तरफ, तो सी आ गया यहाँ पे दो किलोमीटर, बात क्लियर है, ठीक। ए जो है बी से एक किलोमीटर उत्तर में है, यानी कि ए जो है बी से उत्तर में है, बी के ऊपर होगा, ए यहाँ पे आ गया, कितना, एक किलोमीटर, क्लियर, बहुत बढ़िया। एच जो है ए से दो किलोमीटर दक्षिण में, एच की बात कर रहा है अब ए के संदर्भ में, देखो ए से दो किलोमीटर दक्षिण में, तो ए से दो किलोमीटर जाओगे तो एक किलोमीटर पे तो यहीं आ जाओगे, फिर एक किलोमीटर और नीचे जाना पड़ेगा, तब जाके आप बोलोगे देखो हाँ कुल मिला के एक और एक दो किलोमीटर डाउन में आपका साउथ में दक्षिण में कौन है, एच। बहुत बढ़िया, ये एच भी बन गया। अब चेक करते जाइए, जी जो है एच से एक किलोमीटर पश्चिम में, एच के संदर्भ में पश्चिम यानी कि वेस्ट की तरफ, एच के संदर्भ में वेस्ट की तरफ कौन है, जी। और कितने किलोमीटर, कितने किलोमीटर है भाई, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर, ये आ गया आपका जी। बहुत बढ़िया। जबकि डी जो है जी से तीन किलोमीटर पूर्व में, जबकि जो डी है वो जी के पूर्व में है, यानी कि जी के ईस्ट में, इस तरफ कितने किलोमीटर, तीन किलोमीटर। जब जी से आप ईस्ट की तरफ जाओगे, यहाँ से ईस्ट की तरफ जाओगे, एक किलोमीटर में यहाँ जाओगे, यानी कि यहाँ से कुल मिला के दो किलोमीटर और जाना पड़ेगा, तब आप बोलोगे एक और दो तीन किलोमीटर डन हो गया। और यहाँ पे कौन है, डी। बहुत बढ़िया, ये जस्ट इसके नीचे आ रहा है क्योंकि यहाँ से ये भी दो किलोमीटर था, ये भी दो किलोमीटर, एकदम नीचे होंगे, ठीक, बहुत बढ़िया। एफ जो है जी से दो किलोमीटर उत्तर में है, एफ जो है जी से, जी से दो किलोमीटर उत्तर में, ऊपर की तरफ, देख रहे हो खूबसूरती यहाँ पे, बढ़िया आ रहा है काम, ठीक है। एफ दो किलोमीटर ऊपर, ये जगह से ये दो किलोमीटर और इसी सतह से ये चीज भी दो किलोमीटर ऊपर थी, यानी कि ये बिल्कुल सेम लेवल पे है, बिल्कुल सेम लेवल पे, बहुत बढ़िया।
एफ जो है जी से दो किलोमीटर उत्तर में। आई जो है बी और सी के मध्य में है, आई जो है बी और सी के मध्य में, बी इधर है सी इधर है, आई कहाँ होगा, यहाँ, ये आ गया आपका आई, ठीक, मध्य में एकदम मध्य है, मतलब ये क्या हुआ एक किलोमीटर और ये क्या होगा एक किलोमीटर, बहुत बढ़िया। जबकि ई जो है एच और डी के मध्य में, एच और डी का मध्य क्या होगा, ये मध्य में है, मतलब एक किलोमीटर ये, एक किलोमीटर ये, बहुत बढ़िया, ठीक। तो ये आपकी कुल मिला के पूरी ड्राइंग बन गई जहां पे A B C D E F G H I पूरे नौ के नौ बिंदु आपने बैठा रखे हैं, ठीक है। आइए अब देखते हैं कि क्या क्या प्रश्न बन रहे हैं, आप भी चेक करिएगा, आपका भी इस तरीके का ही कुछ ड्राइंग बनना चाहिए। आइए चेक करते हैं। ई और आई के मध्य की दूरी क्या है, ई और आई के मध्य की दूरी क्या है। देखिए ई यहां पे था, आई यहां पे था, है ना। आप इसको ऐसे देखिए, ये आपका बी था, ये आपका सी है, इसी के जस्ट नीचे एकदम एच और डी था, तो ई एकदम इसके सटीक बीच में था, एक एक, और जो आई है इसके एकदम सटीक बीच में था, एक एक। तो इनके बीच की दूरी कितनी होगी, जो बी और एच और सी और डी के बीच की दूरी रही होगी एक किलोमीटर। तो ये आपको पता था एक किलोमीटर, ये भी एक किलोमीटर है, तो ये चीज भी कितनी होगी एक किलोमीटर। आपका ऑप्शन होना चाहिए एक किलोमीटर। तीन दो पांच, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं आपका सही है, क्योंकि आपका आंसर क्या आ रहा है एक किलोमीटर आना चाहिए, ठीक, बहुत बढ़िया। आइए चेक कर दें दूसरी चीज, ई और एफ के मध्य की दूरी क्या है, ठीक, ई और एफ के मध्य की दूरी क्या है, आइए चेक करिए। ये देखिए ई है दोस्तों, है ना, इसको यहाँ पे अब मैं बना लेता हूँ, ये ई है और एफ ये है, इनको अब हमें डायरेक्ट जोड़ना है ना, तो वो हमारी दूरी आ जाएगी। वहां पे वो सबसे छोटी दूरी पूछना चाह रहा है, ई और ये एफ। तो ई देख लीजिए कहाँ है, ये एक किलोमीटर है, ये एक किलोमीटर और दो किलोमीटर ऐसा, और ये दो किलोमीटर, ठीक है। आइए चेक करिए, वहीं पे ड्राइंग बना देते हैं। ये एफ था, ये ई था, ई कितना था यहां से इस बिंदु से देखिएगा तो दो किलोमीटर था, वही अभी हमने जस्ट चेक किया। जी से ई कितना है एक किलोमीटर, तो ये एक किलोमीटर, ये दो किलोमीटर, तो दो किलोमीटर कुल ये है, ये दो किलोमीटर था, तो ये वाली जो दूरी आएगी वो कितनी आएगी, ये शॉर्टकट होता है, अगर सेम सतह है, भुजाएं सेम है, तो आंसर आपका क्या आ रहा है टू रूट टू आना चाहिए। आप निकाल भी सकते हैं, कैसे निकालेंगे, F E square is equals to F G square plus G E square, ठीक है। ये शॉर्टकट से आप तुरंत भी निकाल सकते हैं। ये कितना आ गया टू स्क्वायर और ये कितना आ गया टू स्क्वायर, यानी कि ये कितना आ गया चार चार आठ, ठीक है। तो एफ ई स्क्वायर हो गया आपके आठ के बराबर, एफ ई कितना हो गया, वर्गमूल डाल देंगे। अब इसके अंदर चार इंटू दो लिख सकते हो, तो एक चार बाहर एक टू दे देगा, अंदर एक रूट टू बचा ही रह जाएगा। क्लियर है? आपका आंसर आना चाहिए option number C two root two. इतना आसान होता है दोस्तों ये वाला टॉपिक। आप देख रहे हैं कि पीएससी में पूछी हुई चीजें हैं, ठीक है, SSC में भी आती है, बैंकिंग में भी आती है, हर जगह ही पूछी जाती है। तो ये बहुत ही जरूरी और ईजी चीज है, इसीलिए हम इसको छोड़ने का रिस्क नहीं लेंगे, इसको बहुत आराम से हम करते हुए चलेंगे। अब ये जो दोस्तों आपको प्रश्न दिख रहा है ये आपके लिए क्या है, एज अ होमवर्क का क्वेश्चन है। ये भी आपके देखिए CSAT 2021 का प्रश्न है, ठीक है। तो बिल्कुल आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें, ठीक है। और इसके आधार पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ के जा रहा हूं, उसका भी स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। फिर जब आप फ्री हो जाएं तो आप उसको सॉल्व करके जरूर उसे कमेंट करिएगा, ठीक है। तो ये भी बहुत ईजी क्वेश्चन है, आइए चेक करिए। स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे मैं मान के चल रहा हूँ। ये उससे पूछा हुआ क्वेश्चन है। यदि बिंदु N जो है S से तीन किलोमीटर पश्चिम में है तो M और N के बीच न्यूनतम दूरी क्या हो, ठीक है। और जो ना बने ये प्रश्न तो अगले वाले वीडियो में इसको फिर से हम बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ठीक है, ले लिया अपन ने स्क्रीनशॉट, बहुत बढ़िया, आइए ठीक है। तो इसी तरीके से सपोर्ट करते जाइए। अगला जो वीडियो होगा, अगला जो मैं वीडियो लाना चाह रहा हूँ उससे लॉगिज्म्स के ऊपर लेके आना चाह रहा हूँ, ठीक है, जो आपको अगले गुरुवार मिलेगा। आपको लगे कि कोई और टॉपिक पहले चाहिए तो आप वो भी कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं उस पर भी बना लूंगा, कोई दिक्कत या मुझे कोई आपत्ति नहीं, ठीक है। आइए चलिए मिलते हैं फिर अगले गुरुवार दोस्तों, ख्याल रखिए।